नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ ईशा और आज मैं बात करने जा रही हूँ लेखक हरिशंकर परसाई द्वारा लिखी गई पाठ जिसका शीर्षक है torche bechne wale. तो चलिए दोस्तों, शुरू से इस पाठ को समझने का प्रयास करते हैं। इस पाठ में लेखक एक ऐसे व्यक्ति के बारे में बात करते हैं जो कि शहर के चौराहे पर टॉर्च बेचा करता था। लेखक को वह व्यक्ति बीच में कुछ दिनों तक नहीं दिखा, लेकिन फिर अचानक से एक दिन वह दिखा। लेकिन इस बार उस व्यक्ति ने अपनी दाढ़ी बढ़ा ली थी और वह लंबा सा कुर्ता भी पहनने लगा था। उसके चेहरे और रंग रूप को देखकर लेखक को लगा कि शायद उसने संन्यास जीवन का निर्णय ले लिया हो। फिर लेखक के पूछने पर उस व्यक्ति ने बताया कि अब वह टॉर्च बेचने का काम नहीं करता, क्योंकि अब उसकी आत्मा की प्रकाश जल गई है। एक घटना का जिक्र करते हुए उसने बताया कि अब उसका जीवन पूरी तरह बदल गया है। इसके बाद उस व्यक्ति ने अपने साथ हुए घटनाक्रम का बयान शुरू किया। उसने बताया कि पाँच साल पहले वह अपने एक दोस्त के साथ पैसे कमाने के लिए निकला था। वह अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए सूरज छाप टॉर्च बेचने लगा। दरअसल वह लोगों को इकट्ठा कर लेता था और रात के अंधेरे का डर दिखाकर शहर के चौराहे पर टॉर्च बेचा करता था, जिस कारण लोग अधिक टॉर्च खरीदते थे। उस व्यक्ति को लगता था कि लोगों को डराना काफ़ी आसान काम है। फिर पाँच साल बाद जब वह अपने दोस्त से मिलने उसी जगह पहुंचा जहां से वे दोनों अलग हुए थे, लेकिन उसका दोस्त वहां पर नहीं मिला। वह दिन भर अपने दोस्त का इंतज़ार भी किया, लेकिन वह नहीं आया। इसके बाद वह अपने दोस्त को ढूंढने निकल पड़ता है। एक दिन शाम को जब वह शहर की सड़क पर चल रहा था तो उसने देखा कि पास के मैदान में बहुत रोशनी है और एक तरफ मंच सजा हुआ है और लाउड स्पीकर भी लगे हैं। वह मैदान में हजारों पुरुष और महिलाएं श्रद्धा से बैठे हैं। सामने मंच पर सुंदर रेशमी वस्त्रों से सजे हुए एक भव्य पुरुष बैठे हैं। वह पुरुष संत जैसे लग रहे थे। फिर उन्होंने गंभीर वाणी से प्रवचन देना शुरू किया। वे इस तरह बोल रहे थे जैसे आकाश के किसी कोने से कोई रहस्यमय संदेश उनके कान में सुनाई पड़ रहा है। जिसे वे बोल रहे हैं, दरअसल वे लोगों को आत्मा के अंधेरे को दूर करने के तरीके समझा रहे थे। फिर लेखक को वह व्यक्ति कहता है कि उस आदमी की वेशभूषा साधुओं की तरह थी, जिस कारण वह उसे पहचान नहीं पाया। इसके बाद वह आदमी अपना प्रवचन पूरा करके मंच से उतरकर जैसे ही अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा तो उसने torche bechne wale को देखते ही पहचान लिया और उससे कहा कि बंगले तक कोई बातचीत नहीं होगी, यहीं पर ज्ञान चर्चा होगी। फिर torche bechne wala समझ जाता है कि पास में ड्राइवर है, इसलिए वह खुलकर बातें नहीं कर रहा है।
आखिरकार दोनों दोस्त पाँच साल बाद दोबारा मिले थे, जहां एक दोस्त ने रात के अंधेरे को दूर करने के लिए टॉर्च बेचने का निर्णय लिया, तो वहीं दूसरे दोस्त ने आत्मा के अंधेरे को दूर करने के लिए उपदेश देने वाला साधु संत बनने का निर्णय लिया। लेकिन दोनों का मकसद पैसा कमाना ही था। फिर उस व्यक्ति ने लेखक से कहा कि अब वह अपने दोस्त के वैभव से और धन दौलत की चमक की तरफ आकर्षित होकर निर्णय ले लिया है कि सूरज कंपनी के टॉर्च बेचने से तो अच्छा यह है कि अब वह भी धर्माचार्य या गुरु या साधु संत बनकर लोगों के मन के अंधेरे को दूर करके पैसा कमाएगा। इसके बाद लेखक ने बड़ी ही चतुराई से torch bechne wale दो दोस्तों के माध्यम से बताया है कि आखिर किस प्रकार संतों की वेशभूषा धारण करके आत्मा के अंधेरे को दूर करने वाले लोग समाज में अपना धाक जमा कर बैठे हैं। फिर वह व्यक्ति लेखक को यह बताता है कि अब वह टॉर्च तो बेचेगा ही, लेकिन रात के अंधेरे को दूर करने वाला नहीं, बल्कि आत्मा के अंधेरे को दूर करने वाला टॉर्च बेचेगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और शेयर करके आप हमारा आत्मविश्वास बढ़ा सकते हैं और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स पर लिखकर ज़रूर बताएं। धन्यवाद।